हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल prithak classes में। तो गाइस, इस क्लास के अंदर हम बात करेंगे RRC group D exam analysis के बारे में, जो 22 अगस्त को फर्स्ट शिफ्ट, सेकंड शिफ्ट और थर्ड शिफ्ट के अंदर जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है, जीके से, उनके बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है, जो बच्चों के द्वारा भेजे गए थे। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले हम बात करेंगे फर्स्ट शिफ्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। जितने भी क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करेंगे सबके सब बच्चों को द्वारा भेजे गए क्वेश्चन है, ठीक है, जो आपकी आने वाली exam में किसी भी शिफ्ट के अंदर पूछे भी जा सकते हैं, क्योंकि exam के अंदर क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। ओके, फर्स्ट क्वेश्चन देखिए। फर्स्ट है, जनवरी 2022 में मुंबई पुणे नवी मुंबई में कौन सा खेल आयोजित हुआ? ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो इसका जो आंसर होगा होगा AFC women's Asian cup. अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला ग्राफीन नवाचार केंद्र किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा केरल राज्य के अंदर, ठीक है। साथ ही साथ आपको केरल के बारे में पता होना चाहिए कि केरल के मुख्यमंत्री कौन है, राज्यपाल कौन है, कैपिटल कौन है, ठीक है, इन सब के बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि exam के अंदर यहाँ से भी क्वेश्चन पुटअप किए जा सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन पूछा गया था कि 2022 world world athletics race walking team championship कहाँ आयोजित हुई? तो ये हुई थी मस्कत ओमान के अंदर। ये भी ध्यान रखना, करंट से भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, 2022 से पूछे जा रहे हैं, ठीक है, और 2021 से भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। अगला जो क्वेश्चन था कि महिलाओं और बच्चों के लिए one stop sports centre Bharosa centre किस राज्य की है? तो किस राज्य की है? वो है तेलंगाना राज्य की। ये भी आपको पता होना चाहिए। अगला जो क्वेश्चन पूछा गया कि विज्ञान और इंजीनियरिंग क्षेत्र में पद्म भूषण किसे दिया गया? ठीक है, तो श्री संजय को दिया गया, ये आपको पता होना चाहिए। ओके, और इनको मिला था मरणोपरांत। अगला जो क्वेश्चन पूछा गया exam के अंदर कि इनमें से कौन सा बौद्ध धर्म से संबंधित है? बौद्ध धर्म की बात की गई तो इसका जो संबंध है वो है त्रिपिटक से। अगला क्वेश्चन पूछा गया है पीरियोडिक टेबल से, जो कि हर शिफ्ट में एक दो या दो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। पहले पूछे जा चुके हैं कि ग्रुप नंबर 17, ग्रुप नंबर 18 का क्या नाम है, ठीक है। पूछा गया कि न्यूलैंड्स ऑक्टेव पीरियड टेबल में पहला और अंतिम तत्व कौन सा है? तो पहला जो अंतिम तत्व है वो हाइड्रोजन और थोरियम। ये क्वेश्चन भी शायद पहले रिपीट हो चुका है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में जीएसटी की शुरुआत कब हुई थी? जीएसटी की शुरुआत की बात की गई, ये इजी क्वेश्चन है बहुत ही, ठीक है। इसकी जो शुरुआत हुई थी वो 1 जुलाई 2017 को हुई थी और ये क्वेश्चन बहुत बार exam में पूछा जा चुका है।
अगला जो क्वेश्चन था कि राज्य में प्रमुख विधि संबंधी सलाह कौन देता है? राज्य की बात की गई है तो कौन देता है? महाधिवक्ता। किस आर्टिकल के तहत आता है? आर्टिकल 165, अनुच्छेद 165 के तहत आता है महाधिवक्ता। अगला जो क्वेश्चन पूछा गया था कि केंद्र और राज्य के बीच शक्ति के विभाजन को क्या कहते हैं? कि जो केंद्र होता है और राज्य के जो बीच जो शक्ति का जो विभाजन होता है, ठीक है, उसको कहा जाता है संघवाद। और साथ ही साथ गाइस, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार जुड़ रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकन जो बटन आपको दिखाई दे रहा है उसको जरूर दबाएं, जिससे कि आपको आगे आने वाली हर नई क्लास की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को लाइक करें, आप कमेंट कर सकते हैं और उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपको इस वीडियो की PDF फाइल चाहिए तो Telegram पर एक चैनल हमारा, उसको ज्वाइन करें, वहाँ पे आपको सभी प्रकार की PDF फाइल मिल जाएगी और डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दे रखा है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ कि पंचायती राज व्यवस्था में कुल कितने विषय हैं। पंचायती राज व्यवस्था के ऊपर भी क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ठीक है, कितने विषय हैं? 29 विषय हैं। अगर मैं बात करूं, आप कमेंट में इसका आंसर करेंगे कि जो पंचायती राज व्यवस्था है कब लागू की गई थी सबसे पहले। अगला क्वेश्चन, छोटा नागपुर का पठार कहा जाता है, ये झारखंड को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, मेघालय में गारो जनजाति द्वारा कौन सा महोत्सव मनाया जाता है? तो कौन सा महोत्सव मनाया जाता है? वांगला महोत्सव। ध्यान रखना, जितने भी इंपोर्टेंट महोत्सव है, फेस्टिवल है किसी भी स्टेट के, उनको अच्छे से याद कर ले, वहां से क्वेश्चन डेफिनेटली पुटअप किए जा रहे हैं, ठीक है। और जो पुरानी शिफ्ट थी उनमें भी क्वेश्चन पूछे गए थे फेस्टिवल से। अगला क्वेश्चन है कि एक वित्तीय वर्ष में 100 दिन की गारंटी रोजगार किस योजना से दी जाती है? बच्चों वाला क्वेश्चन है, अगर आपने ये क्वेश्चन भी गलत किया है तो डेफिनेटली मैं बोल सकता हूं आपका सिलेक्शन नहीं होगा, ठीक है। एक वित्तीय वर्ष में 100 दिन की गारंटी रोजगार की योजना से दी जाती है तो वो है मनरेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मानव शरीर में अलैंगिक गुणसूत्र कितने होते हैं? तो होते हैं जोड़े के अंदर बात करूं तो 22 होते हैं। टोटल कितने होते हैं? 46। अगला क्वेश्चन देखिए, राजा राम मोहन राय के बाद ब्रह्म समाज को किसने संभाला? राजा राम मोहन राय के ऊपर क्वेश्चन पूछा जा चुका है आर्य समाज ब्रह्म समाज के बारे में, ठीक है। इनके बाद ब्रह्म समाज को किसने संभाला ये पूछा गया है, तो देवेंद्र नाथ टैगोर के द्वारा इनको संभाला गया इस ब्रह्म समाज को। अगला जो क्वेश्चन पूछा गया कि उत्तल लेंस में वस्तु टू एफ पर है और उसका आवर्धन क्या होगा, ठीक है, ये क्वेश्चन पहले रिपीट हो चुका है, ठीक है।
आवर्धन की बात की गई है तो क्या होगा, पॉजिटिव होगा, नेगेटिव होगा। पहले पूछा था ये, तो वहां पे क्या था, पॉजिटिव था। यहाँ पे पूछा गया नंबर्स के रूप में कि वन होगा प्लस में जीरो होगा या माइनस में वन होगा, तो होगा पॉजिटिव वन। अगला क्वेश्चन देखिए, अवतल दर्पण में वस्तु को कहाँ रखने पर वास्तविक उल्टा व एक आकार की इमेज मिलती है? तो वो होता है सेंटर ऑफ कर्वेचर के ऊपर, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, एल्कोहल अगर NaCl के साथ रिएक्शन करता है तो क्या मिलेगा? मीन्स कि सोडियम क्लोराइड के साथ रिएक्शन करेगा तो क्या मिलेगा, तो हाइड्रोजन गैस मिलेगी। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, यीस्ट का प्रयोग कहाँ किया जाता है? ये क्वेश्चन भी बहुत सी exam में पूछा जा चुका है, ठीक है। तो इसका जो प्रयोग किया जाता है वो शराब बनाने में किया जाता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि क्षार धातु किस समूह में आते हैं, जो एसिड बेस है, ठीक है, उसके बारे में पूछा गया कि क्षार धातु किस समूह में आते हैं, तो वो आते हैं फ समूह के अंदर, आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है। अगर बात कर लेते हैं, ये भी पूछा सकता है कि फर्स्ट समूह में कौन कौन से एलिमेंट होते हैं, तो लिथियम हो गया, सोडियम होगा, इस प्रकार के एलिमेंट के बारे में पता होना चाहिए आपको। अगला क्वेश्चन देखिए कि मेटल अगर पानी के साथ रिएक्शन करती है तो क्या मिलता है, तो हमें मिलता है क्षार, बेस हमें प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, आरआरबी एक्ट कब लागू हुआ था? आरआरबी एक्ट की बात की गई है तो सबसे पहले 1976 के अंदर ये लागू हुआ था। कमेंट में आप आंसर करेंगे कि आरआरबी के अभी वर्तमान में चेयरमैन कौन है। अगला क्वेश्चन देखिए कि प्रतिरोध किस पर निर्भर नहीं करता। प्रतिरोध होता है जो किस पर निर्भर नहीं करता। exam के अंदर चार ऑप्शन थे, उनमें से एक ऑप्शन दे रखा था करंट, तो करंट पर यह निर्भर नहीं करता, तो करंट अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ये तो हमने बात की फर्स्ट शिफ्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में जीके के, जो बच्चों के द्वारा भेजे गए थे। अब जो हम बात करेंगे वो सेकंड शिफ्ट के बारे में बात करेंगे। सेकंड शिफ्ट में किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए, क्वेश्चन रिपीट हुए, ठीक है, उस टाइप के क्वेश्चन किस प्रकार से बन सकते हैं देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, जो फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था सेकंड शिफ्ट के अंदर कि अंडर 19 वर्ल्ड कप किसने जीता। ठीक है, अंडर 19 वर्ल्ड कप की बात की गई है, किसने जीता था, तो ये जीता था किसके द्वारा, ये जीता गया था भारत के द्वारा, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है, मिसप्रिंट हो गई है, भारत के द्वारा ये जीता गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, अगर बात करूं भारत के द्वारा जीता गया तो भारत ने किसको हराया, ये भी आपको पता होना चाहिए। आगे आने वाली शिफ्ट के अंदर ये पूछा जा सकता है, तो किसको हराया था, भारत ने हराया था किसको, इंग्लैंड को। कहां पे हुआ था, वेस्ट इंडीज के अंदर हुआ था। अगला क्वेश्चन देखिए, कितनी शास्त्रीय भाषाएं हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए, ये भी यहाँ पे मिसप्रिंट है। शास्त्रीय भाषा की बात की गई तो छह शास्त्रीय भाषाएं हैं गाइस, ठीक है, छह शास्त्रीय भाषाएं हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए, काजीरंगा कहां पर स्थित है? बच्चों वाला क्वेश्चन है और बहुत बार exam में पूछा भी जा चुका है। यह असम राज्य के अंदर स्थित है और असम के बारे में आपको सब पता होना चाहिए। इसकी कैपिटल, इस, इसके मुख्यमंत्री, इसके राज्यपाल कौन है, लोकसभा राज्यसभा सीटें कितनी है, इन सब के बारे में आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिए कि भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा बांग्लादेश से कितनी लगती है? तो ये लगती है चार हजार छियानवे किलोमीटर। अगला क्वेश्चन देखिए, पराक्रम दिवस किन के जन्म दिवस पर मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है सुभाष चंद्र बोस के जन्म दिवस के ऊपर। अगला क्वेश्चन देखिए, बच्चों के लिए अलग से बजट का प्रावधान किस राज्य ने किया है? ठीक है, जो बच्चे होते हैं उनके लिए अलग से बजट का प्रावधान किया गया है, वो किया गया मध्य प्रदेश राज्य की तरफ से। अगला क्वेश्चन देखिए, स्लाइडेन तथा स्वान की कोशिका विज्ञान किताब में किसका वर्णन नहीं किया गया? तो विषाणु का वर्णन नहीं किया गया है। अगला क्वेश्चन, फ्लोएम का क्या कार्य है? फ्लोएम क्या करता है यह भी आपको पता है, बच्चों वाला क्वेश्चन है और बहुत बार exam में रिपीट हो चुका है। फ्लोएम की मैं बात करूंगा तो ये क्या करता है, पौधे में पोषक तत्व एक जगह से दूसरी जगह ले जाने का कार्य करता है फ्लोएम। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है बर्मिंघम कॉमनवेल्थ गेम्स में भारत की तरफ से ओपनिंग सेरेमनी में ध्वजवाहक कौन थी? सबको पता है, पीवी सिंधु। करंट से क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, जा रहे भी हैं। अगले क्वेश्चन देखिए, सेंट थॉमस जो चर्च है वो कहाँ पर स्थित है? तो गाइस ये तमिलनाडु के अंदर स्थित है और तमिलनाडु के बारे में आपको पता होना चाहिए अक्सर डिटेल्स। अगला क्वेश्चन देखिए, बांध के संरक्षण के समय क्या चीज नहीं देखी जाती? चार ऑप्शन थे और उनमें से ये ऑप्शन मनोविज्ञान जो क्या होगा अपना सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अच्छा क्वेश्चन पूछा गया करंट से है कि पंद्रह वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है वर्तमान समय के अंदर? एन के सिंह है, आपको पता होना चाहिए इनके बारे में। अगला क्वेश्चन देखिए, इंपॉर्टेंट है, मौलिक कर्तव्य से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, हर एक शिफ्ट में एक या दो क्वेश्चन पूछा जा रहा है डेफिनेटली। क्या पूछा गया कि मौलिक कर्तव्य किसकी अनुशंसा पर लाई गई थी? तो ये आपको पता है कि स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर लाई गई थी। तो मौलिक कर्तव्य कौन से आर्टिकल के अंदर आते हैं, कौन से भाग के अंदर आते हैं, ये क्वेश्चन पहले शिफ्ट के अंदर पूछे जा चुके हैं। ठीक है, जितने भी पहले शिफ्ट हुए थे उनमें पूछे जा चुके हैं, तो आगे आने वाले exam के लिए, आगे आने वाले शिफ्ट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है कि पंचायती राज व्यवस्था किस भाग में है? भाग पूछा गया है तो कौन से में? नौवे में। पहले क्या पूछा था? विषय के बारे में पूछा गया था।
अगला क्वेश्चन देखिए, जियोमोर्फोलॉजी, जियोमो जियोमोर्फोलॉजी जियोमोर्फोलॉजी किससे संबंधित है? जियोमोर्फोलॉजी की बात की गई तो भू आकृति विज्ञान से इसका संबंध है। अगला जो क्वेश्चन पूछा गया कि द्विपरिसंचरण किसमें नहीं होता, तो गाइज फिश जो मछली होती है उनके अंदर द्विपरिसंचरण नहीं होता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया, ध्यान रखना जो पीरियोडिक टेबल है उनसे डेफिनेटली हर एक शिफ्ट में एक या दो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है। क्या पूछा गया कि एल्यूमिनियम हो गया, क्लोरीन, फ्लोरीन, हाइड्रोजन, इनमें से सबसे ज्यादा वैलेंस इलेक्ट्रॉन किसमें है? तो किसमें है? फ्लोरीन के अंदर। अगला, आयरन की मात्रा सबसे ज्यादा किसमें पाई जाती है? जो जगेरी होती है, जो गुड़ होता है, उसके अंदर आयरन की मात्रा सबसे ज्यादा पाई जाती है। ऑप्शन के अकॉर्डिंग बात कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, डायरेक्शन ऑफ करंट किस रूल से पता चलता है? बच्चों वाला क्वेश्चन है, ठीक है। डायरेक्शन ऑफ करंट किस रूल से पता चलता है? फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड नियम से ही आपको पता चलता है। अगला क्वेश्चन देखिए, सिंधु दर्शन उत्सव किस राज्य के द्वारा मनाया जाता है? मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, हर एक शिफ्ट में ध्यान से सुना, हर एक शिफ्ट के अंदर जितने भी राज्य हैं उनके जो फेस्टिवल हैं इंपोर्टेंट, उनके बारे में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो सिंधु दर्शन उत्सव किस राज्य के द्वारा मनाया जाता है? तो लद्दाख के द्वारा यह मनाया जाता है। अगला जो क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि किसी कंडक्टर का प्रतिरोध किस पर निर्भर करता है? कंडक्ट कंडक्टर का जो प्रतिरोध होता है वो निर्भर करता है लेंथ ऑफ द कंडक्टर के ऊपर, ठीक है। ये थे सेकंड शिफ्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब हम बात करेंगे थर्ड शिफ्ट के इंपॉर्टेंट के बारे में, जितने भी क्वेश्चन थे जो बच्चों के द्वारा भेजे गए थे जीके से रिलेटेड, जीके साइंस जिसके अंदर आती है उससे रिलेटेड। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए थर्ड शिफ्ट का आज की मार्च 2020 2022 में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन थे? तो थे एन वी रमना। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है चौरी चौरा हत्याकांड कब हुआ था? तो 4 फरवरी 1922 को हुआ था। ये क्वेश्चन भी बहुत से exam में बहुत बार पूछा जा चुका है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है कि पैरा बैडमिंटन अकादमी भारत में कहां खोला गया है? तो लखनऊ के अंदर खोला गया है, ये उत्तर प्रदेश के अंदर आता है, आप सबको पता है, ठीक है। अटल पेंशन योजना की उम्र सीमा क्या है? तो 60 वर्ष अटल पेंशन योजना की उम्र सीमा। अगला क्वेश्चन देखिए, सागा दावा महोत्सव किस सागा दावा महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? ऐसा क्वेश्चन है, मिसप्रिंट हुआ है। किस राज्य में मनाया जाता है? तो उस राज्य का नाम है सिक्किम। गाइज मैं बता रहा हूं हर एक शिफ्ट के अंदर क्वेश्चन पूछा जा रहा है महोत्सव के ऊपर। पहले शिफ्ट जो पीछे की शिफ्ट थी सेकंड शिफ्ट, उसके अंदर क्या पूछा गया था? लद्दाख के बारे में। अभी पूछा गया सिक्किम के बारे में। सागादा जो महोत्सव है वो सिक्किम राज्य के अंदर मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए कि मणिपुर का कौन सा गांव 2022 में ओडीएफ प्लस गांव हो चुका है? तो वो है दक्षिणी मेमोआंग, मेबोआंग। ओके, अगले क्वेश्चन देखिए, आर्टिकल 12 से 35 किस भाग में आता है? ये क्वेश्चन पूछा गया था। आर्टिकल 12 से 35 भाग थर्ड के अंदर आते हैं, आपको ये पता होना चाहिए। आर्टिकल के बारे में ध्यान रखना, आर्टिकल से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है। अगर आप ये जितनी भी शिफ्ट हो रही है, ठीक है, उनके जितने भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उनको अच्छे से रिवाइज कर लेंगे, देख लेंगे, तो डेफिनेटली आप exam के अंदर अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन पूछा गया कि कोक बोरोक त्रिपुरा की ऑफिशियल लैंग्वेज का 2022 में कौन सा संस्करण मनाया गया? तो चौवालीसवीं जो जयंती चौवालीसवां संस्करण मनाया गया। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि इंदिरा गांधी के समय कितने बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया? तो यह किया गया था 14 बैंकों का। कब? 1969 की बात की गई है। अगला कि प्रिज्म से सफेद किरण गुजरने पर जो प्रिज्म होता है उससे अगर व्हाइट जो रे है वो गुजारने पर कौन से रंग की तरंग दैर्ध्य ज्यादा होती है? तो वो होती है लाल रंग की। ज्यादा की बात की, अगर कम की बात की जाए तो कम किसकी होती है? कम होती है बैंगनी की। ये भी आपको पता होना चाहिए। अगला जो क्वेश्चन पूछा गया कि नीति निर्देशक तत्व के किस अनुच्छेद में ग्राम पंचायत के बारे में बताया गया है? ठीक है, तो ये बताया गया है अनुच्छेद आर्टिकल 40 के अंतर्गत। नीति निर्देशक तत्व के बारे में भी आपको पता होना चाहिए क्योंकि इंपॉर्टेंट है exam के पॉइंट ऑफ व्यू से। ओके, तो गाइस ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो तीनों शिफ्ट के अंदर पूछे गए थे। क्वेश्चन रिपीट भी हुए हैं, ठीक है। आने वाले exam भी, आने वाली जो शिफ्ट है उनके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो आप इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट शिफ्ट की exam के analysis के बारे में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए thank you, good bye and take care.